दोस्तों, ये है Photron कंपनी का एक लाइट स्टैंड और इस लाइट स्टैंड का यूज़ करने वाला हूँ मैं अपने वर्चुअल टूर्स के लिए, मैं यानी कि 360 कैमरा को इस पर माउंट करूँगा और इसको यूज़ करने वाला हूँ। काफ़ी लाइट वेट और कितना लाइट वेट है वो भी मैं आगे वीडियो में डिटेल में बात करूँगा। पैकेजिंग देख के अंदाज़ा तो लग ही गया होगा कि भैया अमेज़न से आई है और मेरे से ज़्यादा एक्साइटेड जो है आ रही है देखने के लिए कि पापा ने इस पैकेज में क्या मंगवा लिया है। तो भैया आपकी जानकारी के लिए मैं बता देता हूँ कि ये जो स्टैंड है इसको लाइट स्टैंड बेसिकली लाइट में कुछ नहीं फिट करना है, इसमें मेरे को 360 कैमरा अपना माउंट करना था और एक हल्का सा चाहिए था जिससे मैं कहीं भी ट्रैवल करते टाइम लेके जा सकूँ। ये Photron का 850 एल एस करके जो मॉडल है लगभग 850 या 800 से लेकर 850 रुपये के बीच में आता है। मेड इन चाइना प्रोडक्ट है, साफ साफ मैं बता देता हूँ पहले ही। और भैया जो चाइना के प्रोडक्ट से दूर रहते हैं वो उनके काम की चीज़ नहीं है, फिर वो सोनिया या फिर दूसरे अल्टरनेटिव मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए उनके साथ जा सकते हैं जो थोड़े हैवी भी हैं, बट ये काफ़ी लाइट वेट और मेरे को अच्छा मजबूत भी लगा। और ये जो है जो लाइट स्टैंड है Photron कंपनी का है और बाकी भी है इसके कुछ फीचर्स हैं वो भी यहाँ पे दिए हैं, मैं बताता हूँ क्या क्या कुछ है। क्या कि perfect for the studio photographer के लिए है, फोटोग्राफ ब्लैक सेटिन फिनिश भी है इसमें। और साथ में भैया यहाँ पे भी कुछ कुछ फीचर्स दिए हुए हैं कि मैक्सिमम हाइट जो है इसकी ऑपरेटिंग रेंज जो है या ऑपरेटिंग हाइट जो है लगभग सोलह सत्तर यानी लगभग छः फीट के आसपास आपको ये हो जाएगी। और मिनिमम हाइट जो है वो भी पचास एम एम के आसपास आप इसको यूज़ कर सकते हैं। रिवर्सेबल है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। और जो ट्यूब का डायमीटर है वो लगभग थर्टी मिलीमीटर का है, जो वो भी काफ़ी कम है, मतलब बहुत ही कम एरिया में स्पेस ये सेव हो जाता है। मिनिमम जो इस पे आप रिकमेंडेड है, मतलब मैक्सिमम मैं कह सकता हूँ तीन किलो तक की आप कैमराज को यूज़ कर सकते हो। सबसे अच्छी चीज़ ये है कि इसका टोटल जो वेट है ना वो भैया एक के जी है, मतलब एक के जी से भी कम है, लगभग साढ़े नौ सौ ग्राम इसका आइटम का वेट है, यानी जो लाइट स्टैंड है इसका। Eight fifty R L S model number है। और बाकी भैया इसको खोल लेते हैं तो इस तरह की जो बैग है इसका Tripod का, या Tripod नहीं कह सकते इसको, लाइट स्टैंड ही बोलेंगे। इस लाइट स्टैंड का जो वेट बैग है इसके साथ आता है, इस पर Photron कंपनी की ब्रांडिंग भी है। इस बैग को भी आप बड़े आराम से कैरी कर पाएँ क्योंकि कुछ एक्स्ट्रा वेट तो इससे हो नहीं जाना है, बट जो बैग साथ में आ रहा है ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि इस प्राइस रेंज में आपको बैग भी साथ में ऑफर किया जाता है, अलग से कुछ नहीं खरीदना। और अंदर से कुछ ऐसी पैकेजिंग है, इसको ज़रा मैं अलग कर लेता हूँ फिर दिखाता हूँ आपको कि ये कैसा है। और सबसे अच्छी चीज़ ये जो इस स्टैंड की मेरे को लगी वो एक तो ये लाइट वेट तो है, दूसरी अच्छी चीज़ ये कि रिवर्सेबल। रिवर्सेबल का मतलब ये कि बहुत ही कम जगह में जो है स्टोर हो जाता है और जो कि मतलब आपके लिए ट्रैवल आप कर रहे हो तो बहुत ही काम की चीज़ है। और दूसरी जो अच्छी चीज़ मैंने बताई थी पहले, ये आप देख सकते हैं कि कितना लाइट वेट आप एक हाथ से बड़े आराम से उठा कर अगर कहीं दूर भी ट्रैवल कर रहे हो तो भी आपके काम आएगी। लेकिन भैया पहले ही बता देता हूँ, जहाँ पे तेज़ हवा चल रही हो ना वहाँ पे ये light stand as a tripod अगर आप यूज़ करोगे तो बिल्कुल भी मैं सजेस्ट नहीं करूँ, क्योंकि इतना लाइट वेट है कि हवा के झोंके के साथ अगर आपका कैमरा होगा वो ख़राब हो जाएगा। बेस जो है कुछ इस तरीके का बना और बीच में ये पॉइंट फोर जो basically point two five M M वाला होल्डर होता है वो है जो कि आप कैमरा या डी एस एल आर वगैरह इससे डायरेक्टली जो है माउंट कर पाएंगे।
बाकी भैया ये देखो यहाँ पे, और इसका स्ट्रक्चर जो मैं दिखाता हूँ, लॉक्स जो हैं प्लास्टिक के बने हुए लॉक्स हैं। और ये देखिए इस तरीके की आप जो ट्यूब है ये बहुत ही लाइट वेट है और आ, मतलब सीधी सी बात है बीच में से होलो है तो इनका कोई वेट नहीं होता, एल्यूमिनियम की बनी होगी शायद ये। और यहाँ पे ये जो सपोर्ट दिया हुआ है ये मेटल का दिया हुआ है, तो ऐसा नहीं है कि मतलब कहीं से भी ऐसा लगता हो कि बहुत जल्दी ये ख़राब होने वाली चीज़ है या बार बार आप इसको फोल्ड करते हो तो ये ख़राब हो जाएगी, ऐसा तो कुछ नहीं लग रहा। काफ़ी प्रोडक्ट अच्छा है। और अगर जब ये वीडियो जब मैं इसको वॉइस ओवर कर रहा हूँ तो ऑलमोस्ट मैं इसे तीन से चार जो वर्चुअल टूर शूट कर चुका हूँ, मेरे को कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि यार ये इसमें कोई कमी है या इस प्रोडक्ट को और इम्प्रूवमेंट किया जाना चाहिए था। तो बाकी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ किस तरीके से आप इसको यूज़ करते हो। तो आप जो रिवर्सेबल जो लिखा हुआ उसका मतलब ये है कि आप जो नीचे के इसके पैर हैं वो बेसिकली रिवर्स ऊपर की तरफ चले जाते हैं, जिसके कारण क्या होता है बहुत ही कम जगह में स्टोर हो जाता है। आपको बस इसको इस तरीके से खोलना है और जो सबसे नीचे का लॉक जो है उसको टाइट कर देना ताकि ये जो है वापस अपनी पोजीशन में ना जाए और बेसिकली फ्लैट सरफेस में ना चला जाए। और इस तरीके से आपको करके इसको और ऊपर के ट्यूब्स जो है इनको भी ओपन करके आप फुल जो लेंथ है इसकी उसमें ओपन कर सकते हो। तो नॉर्मली जितने भी वर्चुअल टूर्स अगर मैं बात करूँ तो मैंने जो शूट किया 360 कैमरा के साथ, तो या गूगल Street View के लिए या फिर बाकी किसी बिजनेस तो मोस्टली जो हाइट जाती है वो साढ़े पाँच या एक ह्यूमन नॉर्मल ह्यूमन की जो हाइट होती है उसके इक्वल रखना होता है। तो इसकी जो मैक्सिमम हाइट है लगभग छः फीट के आसपास है, क्योंकि कुछ 360 कैमरा जो ऊपर माउंट करने के बाद थोड़ी सी हाइट बढ़ जाती है। तो भैया मोटा मोटा जो है मेरे लिए मेरे यूज़ के हिसाब से परफेक्ट है। तो अगर आप भी अपने 360 कैमरा या फिर वर्चुअल टूर के लिए एक बढ़िया सा सस्ता सा और जो एकदम बिल्कुल हल्का सा ट्राइपॉड अगर ख़रीदना चाहते हो ना, तो ये लाइट स्टैंड जो है आपको एज ए ट्राइपॉड आप उसको यूज़ कर पाओगे। नॉर्मली जो स्टूडियो में यूज़ होते हैं वो जो लाइट स्टैंड होते हैं उसमें अगर आपकी थोड़ा सा अगर Umbrella या लाइट का साइज़ बढ़ जाएगा ना तो भैया थोड़ा हैवी होने पे मैं तो रिकमेंड करूँगा नहीं कि आप अपने स्टूडियो के लिए इसको ख़रीदें। लेकिन हाँ, जहाँ बिल्कुल हवा नहीं है वहाँ आप यूज़ करना चाहो और हल्के फुल्के पर्पज़ के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो भैया बाकी कंपनी भी यही क्लेम करती है कि तीन किलो तक के प्रोडक्ट आप इस पर यूज़ कर पाओगे, लेकिन मेरे को लग रहा है आप भारी Umbrella होगा तो गिरने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, तो बाकी किसी और इक्विपमेंट को आपका लॉस हो सकता है। अब ये अलमीरा मोस्टली इंडियन घरों में होती है, तो एक आ, मतलब रेफरेंस के लिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इस अलमीरा जिसकी हाइट लगभग छः फीट है तो उससे थोड़ा सा ये कम है, ये मैक्सिमम हाइट है जिस पर आप इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो भैया बाकी डिसेंट क्वालिटी है, कोई मुझे शिकायत अभी तो नहीं लगी, बाकी कुछ होगी तो मैं आपको कमेंट करके ज़रूर बता दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और जो फर्स्ट कमेंट है उसमें भैया पिन कर दिया इसका परचेज लिंक, अमेज़न से आप इसको बड़े आराम से खरीद पाओगे, एक से दो दिन में आपके घर में ये डिलीवर हो जाता है। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए। और इस ट्राइपॉड या लाइट स्टैंड से रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है Photron के तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं।